आप लोगों के दिलों में जगए बना रही है लेकिस बता दें आप लोगों को कि नैना नहीं बना पाई है समीर के दिल में जगा नैना ये बात जान गई है कि समीर उससे प्यार नहीं करता और नैना अपनी सिंगल साइटेड मोहपत से काफी परिशान है इसी के चलते नैना ने स्कूल चेंज करने का भी फैसला लिया नैना ने वनस्थली में एड्मीशन दिया लेकिन वनस्थली की टिकेट वो हो गई घुक्च और नैना को बेहत बुरा लगा इस तूरे ट्विस्टेंग टर्ण के बीच समीर परिशान है क्योंकि नैना जा रही है लेकिन उसकी मोहबद उसे परिशान नहीं कर रही वल्जी परिशान कर रहा है उसे उसका नालच समीर जानता है कि अगर नैना चली गई तो कोई और उसकी पढ़ाई में मदद नहीं कर पाएगा इसी के चलते समीर चाहता है कि नैना उसी स्कूल में रुक जाए बता दे आपको कि हैट बॉय वाले ट्विस्ट में भी अब एक इंट्रस्टिंग सा टर्न आने जा रहा है असल में पहले तो समीर के दोस्तों ने कर दी अरजुन के खिलाब साजिश रख दिया शेफ़ाली के लिए एक लव लेटर ताकि अर्जुन का नाम बतनाम हो और वो हैट बॉय ना बन पाए लेकित फिर समीर को याद आ गया अपने नानू को दिया हुआ प्रॉमिस और समीर दोड कर गया उस बॉक्स की तरफ जहां पर वो लव लेटर रखा हुआ था अब देखने वाली बात ये है कि समीर अपनी सिंसियारिटी से हेड बॉय का इलेक्शन जीत पाता है या फिर नहीं किसमत जो नैना को रोकने की कोशिश कर रही है वो उसमें काम्याम हो पाती है या फिर नहीं प्लीज सब्सक्राइब फॉर मोर अपडेट्स